हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है CTET बनाम TET को लेकर ऑर्डर के संबंध में। दोस्तों यहाँ पे एक बड़ी और लेटेस्ट जानकारी निकलकर सामने आ रही है TET बनाम CTET को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद में अब सबसे बड़ा जो इंतजार था वो यही था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से TET बनाम CTET को लेकर जो फाइनल फैसला है वो क्या देखने के लिए मिलेगा और क्या अगर बात की जाए CTET की मान्यता रद्द हो गई है या टीईटी मेरिट से ही होगी शिक्षक भर्ती, यानी कि जो टीईटी की मेरिट बनाई जाती है उसको लेकर आपको शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिलेगी। और इसके अलावा ऑर्डर देख छात्रों के कहीं ना कहीं इसको लेकर होश उड़े हुए हैं। डिटेल में बात करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। चैनल को सब्सक्राइब आपने कर लिया तो मैं आपको एक जानकारी और दे देता हूं कि ये यहाँ से जो आपको चीज़ें स्पष्ट की जाती है वो 100% सटीक सही ऑथेंटिक होती हैं और आपको प्रूफ के साथ में दिखाया जाता है। अब बात प्रूफ की की जा रही है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑर्डर के बारे में। सुबह से ही इसको लेकर बहुत सारी चीज़ें अभ्यर्थियों के मन में देखने के लिए मिल रही थी, जहां पर TET बनाम CTET मामले को लेकर अभ्यर्थियों के मन में सवाल थे कि जो फैसला देखने के लिए मिलेगा वो किसके पक्ष में होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है और इसको हम लाइटली नहीं ले सकते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है तो पूरे के पूरे पैन इंडिया यानी कि पूरे इंडिया के अंदर इसको लागू करना पड़ेगा। जैसे कि बीएड बनाम बीटीसी का मामला था, राजस्थान से शुरू हुआ लेकिन पूरे देश में लागू हो गया। एनआईओएस डीएलएड को लेकर भी मामला था, वहां पे भी उत्तराखंड से शुरू हुआ, पूरे देश के अभ्यर्थियों के कहीं ना कहीं जो लग गई। अब मुद्दे की बात यह है कि यहाँ पर जो आपके आपके लिए एक फैसला देखने के लिए मिला है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो आपकी याचिका दाखिल की गई थी वो परिमल कुमार के माध्यम से दाखिल की गई थी। Parimal Kumar versus state of Jharkhand को लेकर याचिका दाखिल की गई थी और इसको लेकर जब से ये ऑर्डर देखने के लिए मिला तमाम अभ्यर्थियों के मन में सवाल देखने के लिए मिल रहे थे कि यहाँ पे जो ऑर्डर जारी किया गया है उसमें बहुत सारी चीज़ें की गई हैं और क्या CTET की मान्यता को रद्द कर दिया गया है या इसके अलावा और भी बहुत कुछ। अब मुद्दे की बात इसलिए भी है क्योंकि इस मामले पे जब सुनवाई हुई थी तो नौ नौ दो हज़ार चौबीस को फाइनल सुनवाई देखने के लिए मिली थी और जो ऑर्डर आप सभी का जारी किया गया वो आज की तारीख में जारी किया गया है। अब मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से चीज़ें स्पष्ट कर देता हूँ TET बनाम CTET के मामले को लेकर। दोस्तों TET बनाम CTET का जो मामला है और ये वाला जो मामला है वो दोनों ही परिमल कुमार के माध्यम से ही दाखिल किए गए थे और स्टेट ऑफ झारखंड को लेकर आपके पास एक डायरी नंबर देखने के लिए मिलेगा, ये है five two one three two thousand twenty four Parimal Kumar versus state of Jharkhand. ये याचिका भी उन्होंने दाखिल की थी और ये वाली याचिका भी उनके माध्यम से ही दाखिल की गई थी। लेकिन ये मामला जो आप सभी का है टीईटी से ही संबंधित है, है ना। जैसे कि ये आपका TET से संबंधित है, ये भी आपका TET से संबंधित है। पहले मैं इस ऑर्डर को दिखाता हूँ, मुद्दा क्या है। यहाँ पे वही अधिवक्ता आपको देखने के लिए मिलेंगे जिन्होंने इस मामले में TET बनाम CTET पर सुनवाई की थी। लिखा हुआ है कि आपकी एसएलपी को परमिशन ग्रांट कर दी गई है और जो आपने डिले किया है उसको ही मान्य कर दिया गया है। अब यहाँ पर सुनवाई के लिए सिद्धार्थ लूथरा के माध्यम से बहस की जाती है और उनकी तरफ से क्या कहा जाता है, the National Council of Teacher Education has indicate teacher eligibility test to be an essential qualification and eligibility criteria for recruitment of teacher. The Jharkhand Elementary School Assistant Acharya Cadre Appointment Promotion and uh, Condition of Service Rule 2022 provide for competitive examination among those who have secured a TET qualification. The petitioner have admittedly participated in competitive examination conducted by, in the year of 2023 under the aforesaid 2022 rules. Having considered the above, see no reason to entertain the special leave petition and the same is dismissed pending application stand close. यहाँ पे उनका कहना था कि परिमल की याचिका को डिस्मिस कर, डिसमिस कर दिया गया है और जो CTET का मामला है वो खत्म हो गया है। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये मामला टीईटी से ही संबंधित है, लेकिन इसमें और आपके CTET के मामले में जमीन आसमान का अंतर है। यहाँ पे जो मामला आपको देखने के लिए मिल रहा था वो ये था कि CTET वाले अभ्यर्थियों के लिए या टीईटी वाले अभ्यर्थियों के लिए उनका कहना ये था कि उनकी जो शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिले वो सिर्फ टीईटी मेरिट से ही देखने के लिए मिले, अलग से शिक्षक भर्ती परीक्षा का आयोजन न किया जाए, ठीक है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस बात को नहीं माना। इन्होंने दो याचिकाएं दाखिल की थी। एक याचिका थी CTET की मान्यता रद्द करने के लिए, दूसरी याचिका थी कि टीईटी से मेरिट के आधार पर शिक्षक भर्ती करवाई जाए और उन्हीं को नौकरी दे दी जाए। तो पहली याचिका को लेकर तो ऑर्डर रिजर्व हो गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, pending and heard and reserve, ठीक है, इसको लेकर ऑर्डर रिजर्व कर दिया गया है। रही बात इसको लेकर, तो यहाँ पे जो टीईटी से मेरिट बनाने की बात की थी, इसको लेकर कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया है, कोर्ट ने इस बात को नहीं माना है और उनकी जो मांग है उसको खारिज कर दिया गया है। तो जो याचिका खारिज हुई है वो वहाँ पर टीईटी से संबंधित तो है झारखंड के, लेकिन उसमें मांग ये रखी गई थी कि शिक्षक भर्ती के अंदर सिर्फ टीईटी के आधार पर ही मेरिट बना दी जाए, कोर्ट ने मना कर दिया है। लेकिन रही बात TET CTET मामले को लेकर, तो अभी इस पर सुनवाई होना बाकी है और सॉरी इस पर अभी फैसला आना बाकी है, सुनवाई पूरी हो चुकी है और आपका ऑर्डर रिजर्व हो चुका है। रही बात इसके डायरी नंबर के बारे में, तो यहाँ पे एसएलपी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, ये इसका एसएलपी नंबर है और ये वाला जो आपको एसएलपी नंबर देखने के लिए मिलता है ये दोनों के दोनों अलग है। इसका डायरी नंबर आप देखेंगे तेईस हज़ार तीन सौ नवासी है और यहाँ पे जब आप देखेंगे तो इसका जो डायरी नंबर है वो five two one three two thousand twenty four, ठीक है। तो दोनों मामले अलग हैं, एक याचिका जो खारिज हुई है वो TET से संबंधित तो है, लेकिन वो CTET बनाम TET से संबंधित नहीं है। चलिए पहला मुद्दा क्लियर कर दिया है। इस ऑर्डर को देखकर आप सभी को बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। रही बात ऑर्डर कब तक देखने के लिए मिलेगा, तो वो आप सभी का ऑर्डर तीस दिन से लेकर नब्बे दिन के बीच में मिनिमम जारी कर दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बड़े झटके के बारे में। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जो बीएड बीटीसी या जो भी अभ्यर्थी हैं उनके साथ कह सकते हैं खेल हो गया है। खेल होने का मतलब ये है कि पूरे साल ये धरना प्रदर्शन करते हैं, ट्विटर बार करते हैं, शिक्षक भर्ती को लेकर मांग करते हैं और बाद में कुछ इस प्रकार के बयान आ जाते हैं। अब इस बयान को लेकर किसी का कहना है बयान फेक है, किसी का कहना है बयान फेक नहीं है, लेकिन अगर ये फेक है तो अच्छी बात है, फेक नहीं है तो बहुत बुरी बात है। कहना यह है कि प्राथमिक विद्यालयों में एक लाख सॉरी प्राथमिक विद्यालय एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ चौदह है, उच्च प्राथमिक विद्यालय पैंतालीस हज़ार छः सौ इक्यावन है, जिसमें छात्रों के नामांकन की संख्या एक करोड़ चार लाख से ज़्यादा है। उच्च प्राथमिक में लगभग forty three thousand forty three lakh के समथिंग छात्र हैं। लेकिन उनका कहना यह है कि प्राथमिक विद्यालय में जो अध्यापकों का छात्र शिक्षक का अनुपात है वो ट्वेंटी इस टू वन का है और जो मानक है वो तीस इस टू वन का है, यानी कि उससे कम ही चल रहा है। ठीक है, रही उच्च प्राथमिक की बात तो वहाँ पे पैंतीस इस टू वन का है मानक, लेकिन यहाँ पे उनतीस इस टू वन का चल रहा है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि अगर ये लेटर फेक है तो अच्छी चीज़ है, फेक नहीं है तो ये बहुत बुरी चीज़ है। मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि फेक है। अभ्यर्थियों ने मुलाकात की अधिकारियों से, अधिकारियों ने कहा है कि नहीं, लेकिन मुद्दे की बात यह है कि यहाँ पे ये लेटर जारी किया गया तो उनकी तरफ से इसका खंडन क्यों नहीं किया गया। वो चाहते तो इसको लेकर खंडन भी कर सकते थे, लेकिन ना तो वो ऑफिशियल तौर पे खंडन करने के लिए तैयार हैं और ना ऑफिशियल तौर पे कुछ बोलने के लिए तैयार हैं। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो ये मामला बहुत ज़्यादा पेचीदा है और उम्मीद यही है कि सरकार फिर से कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के साथ कोई खेल करने की जुगाड़ में है। ये थी एक बड़ी और latest update. Thank you for watching this video.